जाती क्योंकि बारिश का पानी पड़ने से किसी किसी को स्किन एलर्जी हो जाती है तो उसके लिए भी आप घरेलू उपचार कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है। स्किन के लिए सबसे अच्छा होता है जो थोड़े से आ, काली मिर्च होती है।
Hi guys, welcome back to my channel. मेरी हो गई थी गुड मॉर्निंग और आज मैं बस थोड़ा जल्दी ही उठ गई थी क्योंकि मुझे जाना था टेस्ट कराने। मुझे कुछ ब्लड टेस्ट थे जो कराने थे और उसकी वजह से मैं थोड़ा जल्दी उठी थी। तो बस हाथ पैरों की थोड़ी सी मसाज कर ली क्योंकि एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं हमारे पैर में, वो मैं रोज़ डेली ही आ, मतलब कर लेती हूँ जिससे कि बॉडी थोड़ा सही हो जाए। अब अपनी तरफ से तो इंसान हर चीज़ करता ही है कि वो कैसे अच्छा रहे, फिट रहे, कोशिश तो यही होती है। बाकी तो परेशानियाँ लाइफ में, दुख दर्द ये तो सब चलते ही रहते हैं। बीमारियाँ भी आती जाती रहती है, बट कुछ चीज़ें होती हैं जो हम लोगों को परेशान करती हैं। तो मैं रेगुलर की एक्सरसाइज के बाद अपना थोड़ी देर उठी तो देखा भाई दिल्ली तो पानी पानी हो रहा है, तो मैं तो टेस्ट कराने भी नहीं जा पाई। बहुत ज़्यादा बारिश थी, बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ था सब तरफ, तो मैं नहीं जा पाई। मुझे जाना दरियागंज साइड था तो वहाँ बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है। तो फिर मैंने सोचा चलो छोड़ो अब काम ही कर लिया जाए। तो बस बर्तन वगैरह खाली करे, भरता बनाया था, लेकिन ये भरता मुझे कुछ ज़्यादा ही रेड लग रहा था, तो मुझे था कि शायद इसमें मिर्चें ज़्यादा हो गई हैं, मैंने तो नहीं बनाया था ये। और यहाँ पर बस मैं थोड़ा चाय वगैरह बनाने की तैयारी कर रही थी। आज सोचा था मैंने कि मैं uthpam बनाऊंगी और देखा तो गैस इतनी ज़्यादा गंदी हो रखी थी। सुबह उठी मैं तो, क्योंकि मेरे से मैं जब उठती हूँ उससे पहले सब्ज़ी वगैरह बन गई होती है, तो उसकी वजह से शायद सारा गंदा हो जाता है। तो मैं पहले सारी गैस वगैरह साफ़ करती हूँ, उसके बाद ही मैं कुछ और काम करती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसे पसंद नहीं है बिल्कुल भी। साफ़ हो, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो, तभी मुझे काम करना पसंद आता है, नहीं तो मैं सिर्फ चिक चिक करती हूँ, मेरी आदत है, फिर मैं चिक चिक करती रहती हूँ, ये गंदा क्यों है, ये ऐसे क्यों है। क्योंकि जो लोग काम करते हैं उनको सारी चीज़ें पता होती हैं, तो फिर इस वजह से बोला भी जाता है। तो मैं बस अदरक और इलायची डाल के बना रही थी चाय। मम्मी पीछे बर्तन धो रही थी और मंदिर के जो बर्तन होते हैं उनको साफ़ कर रही थी। रेगुलर का पूजा होती है तो उसके लिए मेरी और मम्मी की इसी बात पे बहस हो रही थी कि भाई मैंने रोज़ डेली सुबह थोड़ा गैस साफ़ सफाई होनी चाहिए, बट वो हो नहीं, होती नहीं है, तो थोड़ा सा तो साफ़ रख लिया करो, क्योंकि मुझे उठते से ही फिर सबसे पहले ये सारी चीज़ें तो होती है दिक्कत। तो मैंने बस uthapam लिया, एम टी आर का मैं uthapam मंगाती हूँ और वो कभी-कभी मेरा मन करता है हफ़्ते में या पंद्रह दिन में तो मैं बना लेती हूँ। नॉर्मल तरीके से ही बनाती हूँ। दही इसके अंदर मिलानी होती है और इसके साथ इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना होता। आप वेजीज़ वगैरह जो आपको पसंद हो आप वो डाल सकते हो। मैं तो प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च, यही हरी मिर्च ये सब डालती हूँ। इससे ज़्यादा मैं और कुछ यूज़ नहीं करती हूँ इसमें। और आज पता नहीं क्यों सुबह मैं उठी थी तो सुबह से ही मेरा टेम्परेचर हाई था। आज मैं बहुत गुस्सा गुस्सा हो रही थी सुबह से ही मैं चीज़ों को लेके। पता नहीं शायद होता है कभी-कभी आपका मूड ऐसे ही होता है और मेरे को थोड़ा बीपी का भी प्रॉब्लम है, बीपी हाई हो जाता है मेरा, किसी छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा आना ये सारी चीज़ें होना तो हो जाता है। फिर मैंने एक तरफ भिगो के रख दिया था uthapam, फिर मैंने सोचा चलो पहले अब बर्तन ही धो लेते हैं। फिर फटाफट से मैंने बर्तन वगैरह धोए और उसके बाद मैंने अपने और भी दूसरे काम करने थे, क्योंकि काम तो रे, रेगुलर के ही होते हैं, रसोई साफ़ करना, सफाई करना, घर देखना, तो यही रेगुलर होता है। और जो मेरी लाइफ में रेगुलर चल रहा है बस मैं वही आप लोगों को दिखाती हूँ। मेरी लाइफ आप लोगों को भी देख के लगेगा रोज़ की बोरिंग लाइफ है, सुबह उठो, काम करो, चले जाओ, फिर आओ, फिर अपना काम करो। फिर अब इस टाइम मैं जिस टाइम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ इस टाइम हो रहे हैं ग्यारह, साढ़े ग्यारह, तो साढ़े ग्यारह बजे मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, अपना वॉइस ओवर कर रही हूँ। उसके बाद मैं वीडियो अपलोड करूँगी, सारी चीज़ें करूँगी, थंबनेल बनाऊँगी, तो मुझे करते करते बारह साढ़े बारह बज जाते हैं। सोते सोते मुझे डेली का ही एक बज जाता है। तो इसी वजह से मुझे आ, मतलब मैं सुबह भी थोड़ा रिलैक्स होकर ही उठती हूँ, क्योंकि फिर मुझे पूरा दिन भागना होता है और सात आठ घंटे की नींद लेना बहुत ज़रूरी है, तो वो भी मेरे लिए बहुत ज़रूरी। और सुबह मैं बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि दिन भर तो मेरा डांस में रहता है और डांस के पहले भी मैं एक्सरसाइजेज़ वगैरह बच्चों को कराती हूँ तो मुझे साथ में भी करनी होती हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा वो सब चीज़ें नहीं करती हूँ मॉर्निंग में। लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि जितना मैं थोड़ा बहुत कर पाऊँ तो सुबह सुबह मैं वो कर लेती हूँ। और फिर घर में इधर उधर भागो, काम करो, तो आधी एक्सरसाइज तो ऐसे ही हो जाती है। मेरा मॉर्निंग का शेड्यूल थोड़ा सा ऐसे ही है फिर, क्योंकि आफ्टरनून में मैं निकल जाती हूँ तो उसके बाद तो घर का कोई मतलब वर्क होता नहीं है मेरे करने के लिए, क्योंकि घर पे ही नहीं होती हूँ तो फिर क्या ही करूँगी। तो फटाफट से मैंने बीच में मम्मी ने मुझे बोला कि ठाकुर जी को कपड़े नहीं बना पा रही हूँ मैं, तो तुम पहना दो। यहाँ मेरे दोनों ठाकुर जी छोटे-छोटे मेरे कान्हा जी, जो मुझे जन्माष्टमी पे एक और मेरे पास कान्हा जी आ गए थे, तो मैंने उनको फिर कपड़े पहनाए, उनको झूले में बिठाया। दूसरे वाले कान्हा जी को भी मैंने कपड़े पहनाए। मेरे छोटे कान्हा, कुछ छोटे लड्डू और बड़े लड्डू, अभी दो लड्डू हो गए मेरे घर में, तो मैं दोनों को ही बहुत प्यार कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा लग रहा है उन्हें देख के।
अभी आ, हमारे घर में वैसे नॉर्मली तो बच्चे हैं नहीं, लेकिन अभी सबसे छोटे बच्चे यही हैं और ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। दोनों तैयार व्यार होके इतने सुंदर दिख रहे थे, बहुत ही प्यारे दिख रहे थे। और इनके अब ड्रेसेस भी मैं सेम सेम लेके आती हूँ। अब बस यहाँ पर मैंने बनाना शुरू कर दिया था uthpam. चार पाँच बनाए थे क्योंकि मम्मी पापा भी एक एक ही खाते हैं, वो भी ज़्यादा नहीं खाते हैं। मैं भी एक या दो ही खाती हूँ, तो बस जो बनाने थे वही फटाफट से बना लिए। वेजीज़ मम्मी ने भी काट दिए थे, मैंने और मम्मी ने फटाफट काट लिए क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया था, ग्यारह बज रहे थे, तो मुझे जल्दी जल्दी करना था। लेट इसी वजह से हुआ बहुत ज़्यादा क्योंकि मुझे टेस्ट कराने जाना था और बारिश की वजह से फिर मैं जा नहीं पाई। मुझे थोड़ा लगा कि खाली पेट जाना है तो इस वजह से फिर मैंने सोचा चलो छोड़ो अब कर ही लो, कोई बात नहीं, अब ब्रेकफास्ट का टाइम तो हो ही गया था, तो फिर मैंने अपना ब्रेकफास्ट ही तैयार कर लिया। बस मैंने थोड़े से ब्रेकफास्ट का ये पूरा तैयारी करके चाय साइड में बनी चुकी थी, पहले ही बन गई थी, तो मैंने ऐसे ही छोड़ दी थी। इसको मैं अच्छे से सेक लेती हूँ दोनों तरफ से, जिससे कि वेजीज़ भी पक जाते हैं, क्योंकि कच्चा होता है ना, तो इस वजह से मैं दोनों तरफ से सेक के अच्छे से रख देती हूँ, जिससे कि जो शिमला मिर्च है वो जो हल्का सा उसका जो पानी होता है वो सूख जाता है बिल्कुल, टमाटर का जो पानी होता है वो भी बिल्कुल सूख जाता है। तो उसके बाद ये एकदम अच्छे हो जाते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आप ब्रेकफास्ट में ये ऐसे भी जल्दी जल्दी में बना सकते हो। अगर आपको बहुत जल्दी ऑफिस जाना है तो आप फटाफट इसको बना बना सकते हो, बना के अपना इसको खा सकते हो। तो इस तरफ मैंने तो तैयारी कर ली थी, साथ में पापा मम्मी दोनों नाश्ता नाश्ता करने बैठ भी गए थे। तो हमारा फिर उसके बाद मैंने फटाफट से अपने जो बर्तन थे वो साथों साथ मैंने धो दिए, क्योंकि इकट्ठा करके कोई फ़ायदा नहीं होता। मैं तो हाथ हाथों हाथ बर्तन सारे इकट्ठे धोती चली जाती हूँ, जिससे कि रसोई में काम नहीं फैलता। और ये तरीका भी सही है, अपना काम करते रहो, फटाफट धोते रहो तो सारी चीज़ें ईज़िली हो जाती हैं। उसके बाद मैंने किया आराम से बैठ के ब्रेकफास्ट, क्योंकि मुझे ब्रेकफास्ट आराम से बैठ के शांति से आधा पौन घंटा लगा के करना होता है। पापा को जाना था बैंक किसी काम से, तो वो वहाँ जा रहे थे। फिर मैंने सोचा चलो अब घर की थोड़ी सफाई सुथराई कर ली जाए। सारा घर बिल्कुल फैला हुआ था, सोफ़े के कवर ये वो सब चीज़ें ऐसे हो रखी थी, सब झाड़ झाड़ के अच्छे से सफाई करके मम्मी भी अंदर अपना रसोई में छुटपुट छुटपुट काम में लगी हुई थी, क्योंकि आज मैंने बोल दिया था कि ये सारी चीज़ें, क्योंकि मैं बर्तन मांज के रख दिए थे मैंने, लेकिन मैंने लगाए नहीं थे, तो मम्मी वही सब लगा रही थी। और फिर साथ में मैंने सारे झाड़ दिया, बिस्तर झाड़ दिया। उसके बाद मैंने को झाड़ू लगाना था, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पैर में, वैसे सुबह सुबह उठते से हमारे घर में झाड़ू लगता है, बट दोबारा लगाना पड़ा क्योंकि बहुत ज़्यादा मिट्टी मिट्टी हो रही थी। बाहर का मौसम भी बहुत ज़्यादा ख़राब था, तो घर में आने जाने से पैर में मिट्टी लग ही जाती है। तो मैंने अपने रूम से सारे में से अच्छे से झाड़ू लगा दी। झाड़ू लगाने के बाद मेरे को बस काम था कि अब मैं क्लास लूँगी या नहाने जाऊँगी, तो मैं वेट कर रही थी।
ये पूरे काम ख़त्म होने का। झाड़ू लगाने में थोड़ा टाइम लग ही जाता है क्योंकि हमारा जो घर है वो घर तो घर है ही, ऊपर से सामान इतना है कि हर जगह को हटा के करके टाइम लगता ही है। अभी तो सफाई करी थी, फिर मम्मी फिर सफाई करना शुरू कर दी। अब उसके बाद लाइट चली गई तो मैं तो आराम से बैठ गई, अब क्या करूँ। फिर लाइट जैसे ही आई तो मेरी स्टूडेंट I, class ली मैंने, उसके बाद मैं फटाफट निकल गई। मौसम थोड़ा ऐसे ही था, मैं पहुँच गई थी फटाफट अपनी क्लास पे और आज मैंने अपने बच्चों को यहीं पे थोड़े बहुत स्टेप्स कराए क्योंकि अभी प्रोग्राम फिनिश हुआ था हमारा। अब इसके बाद मुझे आना था दूसरी क्लास के लिए, तो बस दूसरी क्लास के लिए फटाफट से मैं अपने मेट्रो में बैठी निकली और मेरा ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा हो जाता है।
तो मैं फिर
देखो मौसम इतना प्यारा लग रहा था, मैंने ऐसे ही एक क्लिप ले लिया दिखाने के लिए आप लोगों को। यहाँ पर भी दिल्ली में बहुत अच्छा सा मौसम हो रहा था, लेकिन मॉइस्चर तो है ही, मतलब उमस बहुत ज़्यादा है। और जैसे मैं उतरी अपने दूसरी जगह जाने के लिए तो ये बहुत ही सुंदर हो रहा था। इसके बाद वीडियो में आपको कुछ मिलेगी हेल्थ टिप्स।
गाइस मैं बस अभी अभी जस्ट घर आ गई हूँ और घर आते आते मुझे बज गए हैं नौ। मुझे नहीं पता ये नौ दिख रहे होंगे आपको क्योंकि मैं फ्रंट कैमरे से वीडियो बना रही हूँ और मैं सोच रही हूँ आज थोड़ा सा बोल लूँ क्योंकि मैं जब काम करती हूँ तो मैं माइक नहीं लगा सकती हूँ, तो इसी वजह से मैं वॉइस ओवर करके डालती हूँ। सोचा आप लोगों से आज थोड़ा सा बात कर लूँ, बात ऐसे आप लोग एक बार मुझे बताइए कि आपको vlog कैसे लग रहे हैं, किसी को पसंद आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, आप लोग पूरे vlog देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं, ये चीज़ मैं आ, देख रही हूँ क्योंकि ये चीज़ भी हमें पता चल जाती है ना जब हम अपने यूट्यूब स्टूडियो पे जाके देखते हैं कि <laughs> vlog पूरे देखे जा रहे हैं या नहीं देखे जा रहे हैं। वैसे मैं अपने हर किसी vlog में एक चीज़ मेंशन ज़रूर करती हूँ कि मैं क्या बना रही हूँ, क्या खा रही हूँ, हेल्थ से रिलेटेड है या जो भी है। तो आज का जो हेल्थ टिप है वो सिंपल सिर्फ यही है कि आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है वायरल, जो मुझे भी हुआ था, और उस चीज़ से बचने के लिए हमको रेगुलर अच्छा खाना और पौष्टिक आहार ही लेना है। अब रेगुलर क्या होता है, हम लोग नहीं ले पाते हैं वो चीज़ें, और कुछ नहीं तो आप अदरक, इलायची, दालचीनी, इसका गर्म पानी करके उसकी चाय बना के पी सकते हैं, या आप थोड़ा सा शहद ले सकते हैं गर्म पानी के साथ, उससे क्या है आपका जो खराश है वो क्लियर हो जाती है। और मैं भी यही करती हूँ, अगर हल्का सा मुझे लगता है तो मैं थोड़ा सा नींबू, शहद, सॉरी नींबू नहीं, अदरक, अदरक शहद हल्का सा आपस में करके और फिर उसको गर्म पानी के साथ मैं ले लेती हूँ। उससे बहुत ज़्यादा आपको रिलीफ मिलता है। जिसको बहुत ज़्यादा खांसी है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, वो ये ज़रूर देख सकते हैं करके ना, उनको बहुत रिलीफ मिलेगा। और क्या होता है जैसे कि इस टाइम पे बहुत ज़्यादा एलर्जी फील हो जाती है लोगों को, स्किन एलर्जी हो जाती है क्योंकि बारिश का पानी पड़ने से किसी किसी को स्किन एलर्जी हो जाती है, तो उसके लिए भी आप घरेलू उपचार कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है स्किन के लिए सबसे अच्छा होता है जो थोड़े से आ, काली मिर्च होती है, उसको थोड़ा सा एक दो दाने कूट के आप उसको पानी के साथ ले लो, या जिसको बहुत ज़्यादा दाफड़ हो जाते, पित्त हो जाता है, गंदे पानी से बहुत से लोगों को पित्त हो जाता है शरीर में, तो वो देसी घी के साथ काली मिर्च ले सकते हैं सात आठ, उससे बहुत जल्दी फ़र्क पड़ता है, उससे पसीना आता है और वो स्किन एकदम क्लियर हो जाती है। तो ये थोड़ी थोड़ी टिप्स हैं जो आप रेगुलर में यूज़ कर सकते हो, अपने लाइफ में यूज़ कर सकते हो। बाकी खाना तो हल्का ही खाएं इस टाइम। तो मुझे भी डॉक्टर के पास मैं गई थी तो उसने भी यही बताया, क्योंकि जब हद हो जाती है तभी मैं डॉक्टर के पास <laughs> जाती हूँ, उससे पहले मैं नहीं जाती हूँ। अब बिल्कुल ही हद हो गई थी, गला भी बंद था, बुखार भी रेगुलर हो जा रहा था, तो मैंने कहा चलो दिखा लेते हैं। वैसे मैं इतनी सारी चीज़ें करती हूँ, योगा भी करती हूँ, रेगुलर मेरा अप डाउन भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, यहाँ से अगर आप शांत हैं तो आप ठीक रहते हैं। और मैं आजकल गुस्सा बहुत ज़्यादा करती हूँ, उसके लिए भी काम चल रहा है। मैं थोड़ा योगा मेडिटेशन ये सब करती हूँ जब मेरे को टाइम मिलता है, जब मैं क्लासेस में होती हूँ तो ये सारी चीज़ें थोड़ा करती हूँ जिससे कि मेरा गुस्सा थोड़ा कम हो। इस गुस्सा गुस्सा होता भी क्यों है, क्योंकि मेरा बीपी बढ़ जाता है इसकी वजह से, और ये बहुत टाइम से हो रहा है, पता नहीं क्यों, स्ट्रेस, काम, बहुत सारी चीज़ें होती हैं लाइफ में जो चलती रहती हैं, तो बस यही कारण है। यही मैंने सोचा चलिए आज एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के साथ लाइव बोल के मैं शेयर कर देती हूँ। तो बस यही था आज का vlog. पसंद आए तो प्लीज़ vlog को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए kalpna all in 1, और ऐसे ही बने रहिए मेरे साथ। बाय, मिलते हैं कल नए नए vlog में।